तो कहानी की शुरुआत में हम फ्रांस को देखते हैं। ये साल होता है सन उन्नीस सौ बासठ का। देश आर्थिक संकट से गुजर रहा था। पूरे देश में लोगों के बीच में एक बेचैनी का माहौल था। इसी दौरान फ्रांस के प्रेसिडेंट चार्ल्स दे गले ने अल्जीरिया देश को भी आजाद कराया था, जिस वजह से उनके देशवासी उनके खिलाफ हो जाते हैं। लेकिन इस बात से पैरामिलिट्री ट्रूप्स को सबसे ज्यादा ठेस पहुंचती है, क्योंकि उनके अनुसार जब अल्जीरिया से युद्ध हुआ था तब उनके कई सारे साथी मारे गए थे, लेकिन आज प्रेसिडेंट ने उनको आजाद कर दिया। इसीलिए पैरामिलिट्री ट्रूप्स के कुछ लोग साथ में मिलकर ओ एस नाम की एक ऑर्गेनाइजेशन तैयार करते हैं, जिसका मकसद प्रेसिडेंट को मारकर फ्रांस को अपने कब्जे में लेना और उस पर शासन करने का था। इसी बीच हम जीन बॉस्टियन नाम के एक आदमी को देखते हैं जो इस बात से सबसे ज्यादा नाराज था। इसीलिए वो अपने साथियों के साथ मिलकर प्रेसिडेंट को मारने की प्लानिंग करने लगता है। प्लानिंग के दौरान जीन प्रेसिडेंट हाउस की जासूसी करते हुए पता लगा लेता है कि कब प्रेसिडेंट अपने हाउस को छोड़कर बाहर निकलेंगे। फाइनली वो दिन आ ही जाता है जब प्रेसिडेंट अपने कॉन्वॉय के साथ फ्लाइट लेने के लिए एयरपोर्ट निकलते हैं, पर रास्ते में जीन अपने लोगों को इशारा करके ऑटोमेटिक गन्स की मदद से प्रेसिडेंट के ऊपर फायरिंग करवा देता है। टोटल एक सौ चालीस से भी ज्यादा शॉट्स मारे जाते हैं, पर किस्मत से किसी को भी कोई गोली नहीं लगती और कार में बैठे प्रेसिडेंट और उनके किसी भी साथी को कुछ नहीं होता। अब इस बात से फ्रांस का पूरा प्रशासन काफी चिढ़ चुका था और हर पॉलिटिकल आदमी गुनहगारों को पकड़वाना चाहता था। पुलिस और इंटेलिजेंस को एक साथ छह महीने का समय लगता है। जीन बॉस्टियन और उसके साथियों को पुलिस पकड़ लेती है। अगली सुबह कोर्ट जीन के द्वारा पेश की गई माफी की याचिका को भी खारिज कर देती है, इसीलिए पुलिस उसको शूट करके मार डालती है। यहाँ से सीन बदलकर हमें ओ एस के कर्नल मार्क, मैनेजर और मॉन्ट क्लेयर को दिखाया जाता है। तीनों ऑस्ट्रिया के रिमोट इलाके में छुपे हुए थे। सभी लोग काफी परेशान होते हैं क्योंकि उनकी इतनी प्लानिंग के बाद भी वो नाकामयाब रहे। ये तीनों अब चाहकर भी अपने देश वापस नहीं जा सकते थे, क्योंकि जैसे ये अपने देश में पैर रखेंगे इनकी पहचान होते ही इनको गिरफ्तार कर लिया जाएगा। कर्नल रॉलैंड समझ चुके थे कि वो चाहकर भी खुद प्रेसिडेंट को नहीं मार सकते और ना ही उनका कोई देशवासी ऐसा कर सकता है, क्योंकि अथॉरिटीज के पास हर एक आदमी की जानकारी उपलब्ध थी। इसीलिए रॉलैंड के अनुसार वो इस काम के लिए एक फॉरेनर को हायर करना चाहता था। तीन महीने की खोज के बाद रॉलैंड को एक ऐसा आदमी मिल जाता है जिसका हिटमैन्स की दुनिया में सबसे अच्छा रिकॉर्ड है। रॉलैंड जैकल नाम के इस आदमी को वियना बुला लेता है। जैकल उसका कोड नेम है। ये नाम वो मिशन के दौरान यूज किया करता था। वियना आकर उसकी मुलाकात ओ एस के तीनों हेड से होती है। जैकल अपने काम में काफी माहिर था, सभी काम काफी बारीकी के साथ किया करता था। इसलिए वो सबसे पहले तीनों को बताता है कि मैंने तुम्हारी फाइल पढ़ी है, मुझको सब पता है। जैकल इस काम को करने के लिए पांच लाख अमेरिकी डॉलर्स की मांग रखता है, क्योंकि जो भी आदमी इस काम को करेगा वो कभी कोई दूसरा काम नहीं कर पाएगा।
ओ एस के तीनों लोग पांच लाख अमेरिकी डॉलर्स के लिए मान जाते हैं। जैकल रोलैंड से इस बात को सीक्रेट रखने को कहकर वहां से निकल जाता है। जैकल अपने काम की तैयारी के लिए अपने दुश्मन के बारे में जानने के लिए हर एक छोटी से छोटी डिटेल्स के बारे में पढ़ना शुरू कर देता है। जल्दी वो दो नकली पासपोर्ट बनवाकर पेरिस के लिए निकल जाता है। पेरिस पहुंचते ही जैकल सबसे पहले प्रेसिडेंट चार्ल्स के बारे में पता करता है। सारी बातें जानने के बाद वो जाकर ऐसी जगह को ढूंढने लगता है जहां से वो प्रेसिडेंट को आराम से मार सके, और किस्मत से उसको एक ऐसी जगह मिल जाती है जहां पर कुछ ही समय बाद प्रेसिडेंट अपना भाषण देने आने वाले थे। जगह फाइनल करके जैकल बेल्जियम के दो ऐसे लोगों को कॉल करता है जो अपने काम में बेहद माहिर हैं। पहले तो वो जाकर एक हथियार बनाने वाले से मिलता है और उसे कुछ स्पेसिफिक रिक्वायरमेंट बताकर दो हफ्ते में गन को डिलीवर करने को कहता है, जबकि वो दूसरा आदमी उसके लिए सभी प्रकार के फ्रेंच पेपर वर्क्स को देखेगा। इस तरह से जैकल अपनी तैयारियों में जोरों शोरों से लग जाता है। जल्दी हम डेनी नाम की एक लड़की को देखते हैं जिसे ओ एस के लोगों ने मिनिस्टर क्लेयर को प्यार के जाल में फंसाने के लिए भेजा हुआ था। उसका काम सारी जरूरी जानकारी निकलवाकर ओ एस के लोगों तक पहुंचाने का था, ताकि उनको गवर्नमेंट की हर एक हरकत के बारे में पता चलता रहे। देखते ही देखते दो हफ्ते गुजर जाते हैं और जैकल को उसके मुताबिक बनी गन भी मिल जाती है। ये गन टुकड़ों के फॉर्म में थी, यानी किसी एक टुकड़े को देखकर कोई बता ही नहीं सकता था कि ये गन है। गन को असेंबल करके जैकल उसकी टेस्टिंग करता है और उसके रिजल्ट से वो काफी ज्यादा खुश होता है, क्योंकि ये गन उसकी उम्मीद से कहीं ज्यादा बेहतर थी। इधर पेरिस शहर में दिन दहाड़े चोरियां होने लगी थी। दरअसल ये काम पैरामिलिट्री के लोगों का था और जैकल के द्वारा मांगे गए पांच लाख अमेरिकी डॉलर्स की मांग को पूरा करने के लिए वो ये सब कर रहे थे, क्योंकि इतना पैसा उनमें से किसी के पास नहीं था। इसीलिए ओ एस के लोग बैंक को लूटने का प्लान बनाकर भरे बाजार में बैंक के पैसों से भरी वैन को लूट लेते हैं, मगर उनके भागने से पहले पुलिस वहां पर आ जाती है और दोनों तरफ से ताबड़तोड़ गोलियां चलने लगती है। लेकिन कैसे भी करके ओ एस के बाकी लोग भागने में कामयाब हो जाते हैं, लेकिन उनका एक आदमी पुलिस द्वारा पकड़ लिया जाता है। ये बात अब फ्रेंच अथॉरिटीज तक भी पहुंच चुकी थी और देश में हो रही चोरियों से सभी काफी नाराज थे। फ्रांस की इंटेलिजेंस टीम चोरी के समय पकड़े गए आदमी को टॉर्चर करके जानकारी उगलवाने की कोशिश करती है, जिसके बाद वो आदमी रोलैंड का नाम बता देता है। इस बात से उनका शक और बढ़ गया कि रोलैंड और उसके कुछ लोग बड़ा प्लान कर रहे हैं। फ्रेंच इंटेलिजेंस की टीम रोलैंड और उसके साथियों को ढूंढने में लग जाती है। कुछ ही समय में उनको रोलैंड और उसके कुछ लोगों के ठिकाने का पता चल जाता है, मगर वहां पर जा पाना बहुत ही मुश्किल था, क्योंकि उस बिल्डिंग के चारों तरफ रोलैंड के गार्ड्स पहरेदारी कर रहे थे, जिनके पार जा पाना लगभग नामुमकिन था। खुद रोलैंड या उसका कोई भी साथी कभी उस जगह से बाहर नहीं निकलते थे। कुछ दिनों तक छानबीन करने पर उनको ये पता चलता है कि वोलेंस्की ही है जो रोलैंड के लिए मैसेज को एक्सचेंज करता है। रोलैंड लेटर्स की सहायता से मैसेज को एक जगह से दूसरी जगह भेजा करता था। एक दिन मौका पाकर जब वोलेंस्की मैसेज पास करने जा रहा होता है, तभी इंटेलिजेंस के कुछ लोग पीछे से आकर उसके सर पर हमला करके उसे सीधा फ्रांस ले आते हैं। फ्रांस में वोलेंस्की को काफी टॉर्चर किया जाता है ताकि वो रोलैंड और उसके साथियों के बारे में कुछ बता दे, मगर बहुत देर तक टॉर्चर करने के बाद भी वो कुछ नहीं बताता, इसीलिए उसके टॉर्चर को थोड़ा और बढ़ा दिया जाता है। तब जाकर वोलेंस्की उनको बताता है कि एक आदमी है जिसे रोलैंड ने प्रेसिडेंट को मारने के लिए हायर किया है। इंटेलिजेंस की टीम समझ चुकी थी कि प्रेसिडेंट को मारने के लिए बाहर से हिटमैन बुलाया गया है। उसका नाम पूछने पर वोलेंस्की बताता है कि उसका कोई नाम नहीं है, मगर सब उसको जैकल कहकर बुलाते हैं। सारा डिपार्टमेंट जैकल को ढूंढने में लग जाता है। इधर इंटीरियर मिनिस्टर प्रेसिडेंट से मिलने आते हैं, मगर प्रेसिडेंट चार्ल्स की कड़ी सुरक्षा होने की वजह से किसी को भी यानी मिनिस्टर को भी उनसे मिलने नहीं दिया जाता। मगर जब ये बात प्रेसिडेंट को पता चलती है तो वो इस बात से साफ इनकार कर देते हैं। वो कहते हैं कि मैं कोई कायर नहीं हूँ कि किसी की धमकी से छुपकर बैठ जाऊं। ऐसा कहकर प्रेसिडेंट अपने काम को जारी रखते हैं और मीटिंग बुलाते हैं जिसमें सभी मिनिस्टर्स, सभी पुलिस वाले शामिल होते हैं। यहाँ मिनिस्टर सबसे बोलते हैं कि हमें ये जैकल नाम के आदमी को हर हाल में पकड़ना होगा क्योंकि ये हमारे लिए खतरा बन सकता है। और अब मिनिस्टर कमिश्नर से केस को लीड करने के बारे में पूछते हैं, लेकिन कोई जैकल को पहचानता ही नहीं था, इसलिए उसको पकड़ना काफी मुश्किल हो रहा था। कमिश्नर मिनिस्टर को आइडिया देते हुए कहते हैं कि एक आदमी है जो ये काम कर सकता है और जैकल की आइडेंटिटी का पता लगा सकता है, इसीलिए इस काम के लिए लेवल नाम के एक रिटायर्ड पुलिस ऑफिसर को बुलाया जाता है जो इस तरह के इन्वेस्टिगेशंस में एक्सपर्ट है। मिनिस्टर लेवल को उसका केस सौंपते हैं। वो कहते हैं कि तुमको हर हालत में जैकल का पता लगाना होगा और इसके लिए तुम्हें जो चाहिए उस हर एक चीज की परमिशन है, तुम्हारे काम के बीच में कोई नहीं आएगा। लेबल अपने काम में लग जाता है और अपनी टीम में अपने कुछ पुराने साथियों को भर्ती करता है क्योंकि वो सिर्फ उन्हीं पर भरोसा करता था। तभी हम डैनी को देखते हैं जो मिनिस्टर के साथ रहा करती थी। जब मिनिस्टर शाम को अपना काम खत्म करके घर वापस आता है तो डैनी उसको सिड्यूस करने लगती है। वो धीरे धीरे उससे सारी जानकारी निकलवाने में कामयाब हो जाती है। जानकारियों का पता चलते ही डैनी कॉल करके सारी जानकारी ओ एस के विलियम्स नाम के एक आदमी तक पहुंचा देती है, जिससे कि आगे के काम में कोई प्रॉब्लम ना हो। उधर थॉमस नाम का पुलिस ऑफिसर भी जैकल के पीछे पड़ा हुआ था। थॉमस जाकर मिनिस्टर से मीटिंग करता है और जैकल के बारे में जानकारियां इकट्ठा करना शुरू कर देता है। इससे हमको समझ आता है कि पूरे देश में जैकल की वजह से हड़कंप मचा हुआ है। पुलिस वाले एक स्पेकुलेशन बनाते हैं कि जैकल एक ब्रिटिश नाम लगता है और काफी लोगों को ऐसा शक था कि ये आदमी कोई ब्रिटिशर हो सकता है, इसीलिए ये लोग ब्रिटिश पुलिस को कॉल करके जैकल नाम के आदमी के बारे में पूछते हैं, पर यहाँ से भी उनको कुछ पता नहीं चलता। तब पूरा डिपार्टमेंट जैकल के नाम को डिकोड करने की कोशिश करता है, जहाँ पर इनको पता चल जाता है कि जैकल भी एक फ्रेंच आदमी है। इसीलिए लेबल इस बीच जितने भी लोग शहर में आए हैं उन सभी के पासपोर्ट चेक करने लगता है। तब जाके इन्हें पोल का नाम पता चलता है। लेकिन जैकल इस समय जिस आदमी की आइडेंटिटी यूज कर रहा था उस आदमी की मौत दो साल की उम्र में ही हो गई थी, इसलिए पूरा डिपार्टमेंट पोल नाम के आदमी को ढूंढने में लग जाता है। जैकल जो अभी भी अपनी प्लानिंग में लगा हुआ था, वो बेल्जियम में उस आदमी से मिलता है जो उसका पेपर वर्क करने वाला था। लेकिन अब इस आदमी के मन में लालच आ चुका था, इसलिए मजबूरन जैकल को उसको मारना पड़ता है। जैकल का राज खुल चुका था, ये बात रोलैंड को पता चल जाती है, इसलिए वो कॉल करके जैकल को सब बता देता है और मिशन को अबॉर्ट करने को कहता है, जिस पर जैकल ये कहते हुए इनकार कर देता है कि अगर मैंने एक बार मिशन ले लिया तो मैं उसको पूरा करके ही रहता हूँ। जैकल जाकर एक होटल में रुकता है जहां वो बैरोनेस नाम की एक लड़की को सिड्यूस करना चालू कर देता है। पोल के नाम से चेक इन करने की वजह से तुरंत उसकी खबर पुलिस तक पहुंच जाती है। सुबह पुलिस होटल को चारों तरफ से घेर कर जैकल का रूम चेक करती है, पर वहां पर उनको कुछ नहीं मिलता। दरअसल जैकल ने अपनी सारी रात उसी लड़की के साथ बिताई थी जिसको वो सिड्यूस कर रहा था, और सुबह होते ही वो वहां से निकल गया। जल्दी ये बात पुलिस को भी पता चल जाती है, इसलिए वो भी सीधे जाकर बेरोनेस से पूछताछ चालू कर देते हैं, लेकिन बेरोनेस उनको कुछ भी नहीं बताती। तभी हमें जैकल को दिखाया जाता है जो गाड़ी लेकर भागने की कोशिश कर रहा था, मगर दुर्भाग्य से उसका एक्सीडेंट हो जाता है। पर उसको पता था कि यहाँ जल्द ही पुलिस आने वाली है, इसलिए वो वापस उसी लड़की के पास पहुंच जाता है जहां दोनों साथ में समय बिताते हुए बातें करते हैं। बेरोनेस जैकल को बताती है कि उसके जाने के बाद पुलिस वहां पर आई थी और उसके बारे में पूछताछ कर रही थी, मगर मैंने उनको कुछ नहीं बताया। लेकिन अब बेरोनेस एक ही ऐसी इंसान थी जिसने उसको देख लिया था, इसलिए मजबूरन जैकल को उसको भी मारना पड़ता है। सुबह होते ही अपना हुलिया बदलकर ठीक उस बंदे जैसा रख लेता है जिसका उसने एयरपोर्ट से पासपोर्ट चुराया था। जैकल ट्रेन पकड़कर पेरिस के लिए निकल जाता है जहां वो प्रेसिडेंट को मारेगा। इधर होटल में सुबह जब बेरोनेस का नौकर उसको देखने आता है तो वो बेरोनेस को मरा हुआ देखकर पुलिस को कॉल कर देता है। वहीं लेबल को भी पता चल जाता है कि बेरोनेस मारी गई है। अब ये सुनकर लेबल भी सोच में पड़ जाता है। वो कहता है कि उस पूरी जगह की तलाशी लो। तलाशी के दौरान लेबल को डेनिस नाम के बारे में पता चलता है, जिससे वो समझ जाता है कि जैकल अभी इसी नाम का इस्तेमाल कर रहा है। लेबल तुरंत पेरिस में सबको अलर्ट होने के लिए कह देता है, साथ ही ऑर्डर देता है कि हर होटल, लाउंज, फार्म हाउस पर नजर रखो, कोई भी सस्पिशियस आदमी दिखाई दे तो उसको तुरंत पकड़ लो। चारों तरफ ये खबर फैला दी जाती है कि कहीं भी डेनिस नाम से बुकिंग या एंट्री आए तो उसको तुरंत पकड़ लेना। लेकिन जैकल बहुत चालाक था, वो सीधे बाथ हाउस में जाकर एक टर्किश आदमी से दोस्ती कर लेता है ताकि वो उसके यहाँ पर रुक सके। दूसरी ओर लेबल मिनिस्टर के साथ उस मीटिंग में बैठे सभी लोगों के कॉल टेप करता है, जहां पर उसको पता चल जाता है कि सेंट क्लेयर नाम के मिनिस्टर के घर में जो लड़की रहती है जिसका नाम डैनी है, वो ओ एस वालों तक सारी जानकारी पहुंचा रही है, जिस वजह से वो पहले ही जैकल को आगाह कर देते हैं। यही वजह है कि हम जैकल को नहीं पकड़ पा रहे हैं। जब ये सारी बात सेंट क्लेयर को पता चलती है तो वो बहुत सारी गोलियां खाकर अपनी जान दे देता है। लेबल अपने सभी लोगों को बताता है कि प्रेसिडेंट ने वर्ल्ड वॉर टू में लड़ाई की है, इसीलिए वो लिबरेशन डे पर भाषण देने जरूर आएंगे और वही सबसे अच्छा मौका है जैकल के पास प्रेसिडेंट को मारने का। इसलिए लेबल पुलिस से बात करके सभी जगह की सिक्योरिटी को हाई अलर्ट पर कर देता है, जिससे कोई भी प्रेसिडेंट के पास ना आ सके। और अब जैकल उस आदमी को भी मार डालता है जिसके यहाँ पर वो अभी रुका हुआ था। वो कोई सबूत पीछे नहीं छोड़ता।
फाइनली लिबरेशन डे आ ही जाता है। लेबल को जैकल का कोई नामो निशान नहीं मिलता, इसीलिए वो सबको ऑर्डर दे देता है कि यहाँ पर आने वाले हर आदमी की आईडी चेक करो, कोई भी बिना आईडी को चेक कराए अंदर नहीं जाएगा। तभी हम जैकल को एक हैंडीकैप्ड वेटरन के हुलिये में देखते हैं जो एक नए नाम से गार्ड के पास आता है, जो गार्ड को बताता है कि मैं यहीं का रहने वाला हूँ। ये कहकर वो सीधे अंदर चला जाता है। वहीं लेबल चारों तरफ नजर रखे हुए था, मगर उसको कुछ भी गड़बड़ नहीं दिखती, पर उसको पता था कि आज कुछ तो गड़बड़ होने वाली है, इसलिए वो एक एक करके सभी गार्ड से बात करता है। तब उनमें से एक गार्ड उसको बताता है कि अभी अभी एक हैंडीकैप्ड बुजुर्ग आदमी उस बिल्डिंग में गया है जिसकी खिड़की खुली हुई है। ये सुनकर लेबल एकदम चौंक जाता है। वो समझ चुका था कि ये जैकल ही है और वो जल्द ही प्रेसिडेंट पर गोली चलाएगा। लेबल उस पुलिस वाले के साथ रूम की तरफ भागता है जहां जैकल प्रेसिडेंट पर निशाना लगाने के लिए तैयार बैठा था। वो फायर करता, मगर उसी समय प्रेसिडेंट फ्रीडम फाइटर को अवार्ड देने के लिए नीचे झुक जाते हैं, जिस वजह से पहला निशाना चूक जाता है और गोली प्रेसिडेंट के सर के ऊपर से निकल जाती है। जैकल दूसरे शॉट के लिए अपनी गन को रीलोड करके तैयार कर ही रहा होता है कि तभी लेबल और एक पुलिस वाला वहां पर पहुंच जाते हैं और अब जैकल अपनी रीलोडेड गन से पुलिस वाले को शूट करके मार देता है। पर तभी मौका पाकर लेबल पुलिस वाले की ऑटोमेटिक गन लेकर जैकल को मार गिराता है। लंदन पुलिस जल्दी केस को बंद कर देती है क्योंकि जैकल एक इंग्लिशमैन नहीं बल्कि एक फ्रेंच था। जैकल को पेरिस में एक अनजान जगह पर एक अनजान कब्र में हमेशा के लिए दफना दिया जाता है, जिसके साथ the day of the jackal की कहानी यहीं पर खत्म हो जाती है। हम उम्मीद करते हैं कि ये कहानी आपको पसंद आई होगी। बाकी फिलहाल तो इस वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में एक और मजेदार कहानी के साथ, पर हमेशा की तरह तब तक के लिए नमस्कार।